दोस्तों, जब मैंने अपने चैनल पे कोर आई फाइव वाले पीसी का बिल्ड डाला था तो बहुत सारे लोगों ने नीचे कमेंट किया है कि ये बिल्ड थोड़ा सा ओल्ड है, यानी कि जो मैंने आई फाइव का Processor यूज किया था वो थर्ड जनरेशन था और उसमें D D R three RAM लगी थी। तो बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि ये ओल्ड वर्जन है, आप कुछ नया वर्जन बजट में बताइए। तो आज के वीडियो में मैं आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन न्यू जनरेशन वाला एक pcbuild बताने वाला हूं, जो कि काफ़ी कम खर्चे में आप बिल्ड कर पाएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शशि और आप देख रहे हैं shashi shukla tech YouTube channel. दोस्तों, आज के वीडियो में जो आपको pcbuild बताऊंगा वो होगा Amd की तरफ से। ऐसा इसलिए क्योंकि इंटेल की तरफ से आप Latest Generation कोई सा भी बिल्ड आप पंद्रह हज़ार के नीचे नहीं कर पाएंगे और मैं जो बिल्ड बताने वाला हूं उसको लगभग आप तेरह हज़ार के आसपास कर पाएंगे और वो भी एक Latest Generation होगा 8gb ram k sath। अगर मैं बात करूं Processor की, तो यहाँ पे हम Processor जो लेंगे वो होगा Amd की तरफ से Athlon 200GE। ये दो कोर और चार थ्रेड वाला Processor है, 3.1 गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड है इसकी। ये लेटेस्ट Processor है, लेटेस्ट सॉकेट को सपोर्ट करता है। और इस Processor के साथ सबसे अच्छी बात यह है कि ये वेगा 3 ग्राफिक्स के साथ आता है। अगर आप जी टी सेवन टेन जैसे entry level graphics card use करते हैं तो उसके जगह पे आपको ये Processor ही उतनी परफॉर्मेंस दे देगा कि आपको इसमें ग्राफिक्स कार्ड यूज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें इनबिल्ट ग्राफिक्स है जिसपे आप इसमें pubg mobile और Gta 5 जैसे गेम खेल सकते हैं अच्छे खासे फ्रेम रेट्स के साथ। Processor हम लेंगे Athlon 200GE। ये आपको लगभग 3500 से 3600 रुपए के बीच में अमेजोन पे मिल जाएगा। अभी ऑनलाइन मार्केट बंद है, फिर भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जैसे ही मार्केट 20 तारीख से उम्मीद है कि ओपन होगा तो आप इसको वहां से परचेज कर सकते हैं। इसके साथ हम जो Motherboard लेंगे उसका मॉडल नंबर होगा ए थ्री ट्वेंटी। ये model number A M four socket को सपोर्ट करता है और इसी ए एम फोर सॉकेट पे ही Amd के सारे लेटेस्ट Processor आ रहे हैं। तो इसमें आपको एक फ्यूचर मिल जाता है कि अगर आप चाहें इस Processor को फ्यूचर में अपग्रेड करना, इस Processor से हैवी Processor लगाना, तो इसी Motherboard पे आप लगा पाएंगे, आपको Motherboard चेंज नहीं करना पड़ेगा। आपको ए एम फोर सॉकेट में ही राइजन थ्री बाईस सौ जी या राइजन फाइव वगैरह भी इसी सॉकेट पे आप यूज कर पाएंगे। आपको इसके लिए Motherboard और बाकी सारा सेटअप चेंज करने की जरूरत नहीं होगी। ये Motherboard आपको लगभग छत्तीस सौ से लेके और चार हजार रुपए के बीच में आपको अमेजोन पे मिल जाएगा। इसमें अलग-अलग कंपनी का आता है, जैसे एस रॉक का Motherboard है वो पहले छत्तीस सौ का आता था, अभी तो अनअवेलेबल है क्योंकि ऑनलाइन सर्विसेज सब बंद है। और इसके अलावा एम एस I, Asus वगैरह के भी आते हैं ए थ्री ट्वेंटी एम Motherboard। तो आप इसमें से जो भी प्राइस आपको ठीक लगे, जिसकी रेटिंग अच्छी हो, उसको आप खरीद सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
इसके बाद हम बात करेंगे Ram की, तो इसमें आपको लेटेस्ट Ram लगेगी डी डी आर फोर बिल्ड में यूज करेंगे मिनिमम एट जी बी की Ram. एट जी बी की Ram अभी के टाइम में आपके नॉर्मल टास्क के लिए, यहाँ तक कि छोटे मोटे गेम्स के लिए भी मोर देन इनफ है एट जी बी की Ram. अभी मैं अपने जो आई फाइव वाला सिस्टम है उसमें अभी तक फोर जी बी ही Ram यूज़ करता हूँ, उसी पर मैं वीडियो Editing भी कर लेता हूँ और उसी पर pubg Lite भी मैं खेल लेता हूँ और मुझे ठीक ठाक परफॉर्मेंस मिल जाती है, Ram की कमी मुझे कहीं महसूस नहीं होती। तो यहाँ पे eight G B more than enough हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको एट जी बी की Ram लगभग तीन हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगी, जिसकी फ्रीक्वेंसी थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ के आसपास मिलेगी। इसका प्राइस अप एंड डाउन होते रहता है, तो अभी आपको पता है कि अनअवेलेबल है, तो जैसा ही ऑनलाइन आएगा तो मैं यहाँ पे Ram की लिंक्स दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप देख के उसकी प्राइस और रेटिंग देख के एट जी बी की D D R four RAM ले सकते हैं। तो हमारा Processor हो गया, Motherboard हो गया, Ram हो गया। अब हम चलते हैं पावर सप्लाई यूनिट और Cabinet की तरफ। तो यहाँ पे मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके आसपास कोई ऑफलाइन मार्केट हो कंप्यूटर का, तो वहाँ से एक हज़ार रुपये में आप power supply unit plus cabinet दोनों साथ में ले सकते हैं, जैसा कि मैंने अपने आई फाइव वाले बिल्ड में आपको Cabinet दिखाया है। आपके पास अगर कोई ऑफलाइन मार्केट नहीं है तो आप ऑनलाइन खरीदने जाएंगे तो आपको चार पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा पड़ेगा, ऑनलाइन थोड़ा सा ये महंगा मिलता है। इसके बाद हम बात करेंगे स्टोरेज की। तो यहाँ पे दो बातें हैं। पहले, अगर आपको परफॉर्मेंस चाहिए और स्टोरेज कम चाहिए तो आपको Ssd लगाना चाहिए, क्योंकि Ssd का परफॉर्मेंस जैसा कि आपको पता है, मेरी प्रीवियस वीडियो मेरे चैनल पे जाके आप वीडियो देख सकते हैं, मैंने Ssd के भी बारे में वीडियो डाला हुआ है कि आप अपने सिस्टम की परफॉर्मेंस कैसे बढ़ा सकते हैं Ssd लगा के। जब आप Ssd लगाते हैं तो आपका सिस्टम का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा हो जाता है, काफ़ी रिस्पॉन्सिव हो जाता है और ये हार्ड डिस्क से पाँच या छः गुना ज़्यादा फास्ट हो जाता है। बूटिंग टाइम भी काफ़ी कम होता है और जो भी आप ऐप्स या गेम लॉन्च करते हैं वो वो टाइम भी काफ़ी कम हो जाता है। बजट कम है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप एक सौ बीस जी बी के Ssd लगा लें, कोई सी भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और बाद में जब आपके पास पैसे हो तो सेकेंडरी कोई वन टी बी या टू टी बी जितने भी आपके पास पैसे हो तो आप हार्ड डिस्क लगा सकते हैं। लेकिन जो लोग ये चीज़ नहीं लगाना चाहते तो वो पाँच सौ जी बी के हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं, ये आपको लगभग हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगी। मैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब यहाँ पे हमारे पीसी के लिए जो पार्ट्स थे वो तैयार हो गए। यहाँ पे हम कोई ग्राफिक्स कार्ड नहीं ले रहे हैं क्योंकि जो हमारा Processor है उसमें वेगा थ्री ग्राफिक्स आता है, जिसको कि मैं बता चुका हूँ कि इंटेरोगेट ग्राफिक्स के हिसाब से अच्छी खासी आपको परफॉर्मेंस दे देता है, जिसपे कि आप Gta 5 और pubg Lite जैसे भी गेम खेल पाएंगे। तो यहाँ पे जो टोटल हमारी कॉस्ट होती है वो लगभग अराउंड तेरह हज़ार के आसपास होती है। आपका लगभग पैंतीस सौ का Processor होता है, चार हज़ार रुपये Motherboard का पकड़ लो, तीन हज़ार रुपये Ram का और पंद्रह सौ की Ssd और एक हज़ार रुपये का power supply unit plus cabinet. यहाँ पे ओवरऑल जो कॉस्ट आती है वो तेरह हज़ार रुपये के आसपास होती है। अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि ये बिल्ड अगर इतना ही अच्छा है तो मैं इसको क्यों नहीं यूज कर रहा हूँ, मैंने आई फाइव वाला क्यों बिल्ड किया। तो बात ऐसी है कि मैं विलेज एरिया से बिलोंग करता हूँ, तो यहाँ पे सर्विस सेंटर की कमी है।
आप जो भी प्रोडक्ट ऑनलाइन खरीदते हैं तो उसमें अगर कोई फॉल्ट आता है, कोई प्रॉब्लम आता है, तो आपको उसको सर्विस सेंटर से उसकी वारंटी है वो कवर होती है। तो ऐसे में मेरे एरिया में कोई सर्विस सेंटर अवेलेबल नहीं है, तो मैंने अधिकतर पार्ट्स जैसे कि Motherboard हो गया, रैम हो गया, Processor हो गया, ये सब कुछ मैंने ऑफलाइन खरीदा था। तो यहाँ पे जो मेरी वारंटी है उस दुकान से कवर होगी जिस दुकान से मैंने सामान सारा लिया था। और मेरे लोकल एरिया में जो दुकानें थी वहाँ पे AMD के पार्ट्स मिलते नहीं हैं, इसीलिए मैंने आई फाइव को बिल्ड किया। और, और जो लोग कंप्यूटर के बारे में नॉलेज रखते होंगे वो इस, इस चीज़ को समझते हैं कि भले ही वो Processor ओल्ड जनरेशन है, भले ही थर्ड जनरेशन है, लेकिन परफॉर्मेंस में कहीं से भी कोई कमी नहीं है। यहाँ पे जो मैं लेटेस्ट बिल्ड बताया हूँ इसमें दो कोर चार थ्रेड है, उसमें चार कोर चार थ्रेड है, थ्री पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड है। तो जो हमारा सीपीयू है, Processor है, वो काफ़ी दमदार है। और वहाँ तक कि मैंने बताया था कि वो दस हज़ार के अंदर बिल्ड हो जाता है विदाउट ग्राफिक्स कार्ड। और अगर आप ग्राफिक्स कार्ड लगाते भी हैं तो भी पंद्रह हज़ार में एक ठीक ठाक पीसी तैयार कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि जो लोग पीसी के बारे में कमेंट कर रहे थे कि कोई अच्छा कॉम्बिनेशन बताइए पंद्रह हज़ार के अंदर, उन लोगों को इस सवाल का जवाब मिल गया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करना ना भूलें। ज़्यादा सवाल जवाब के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है at the rate shashi shukla tech. और अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी टेक्नोलॉजी वाले और हेल्पफुल वीडियो लेके आते रहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।